Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, assistant audit officer recruitment notification out हुआ है। ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Male and female both candidate eligible रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। लास्ट डेट रहेगी 15 मई 2021। स्टार्टिंग डेट है 17 अप्रैल। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको करना होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, 17 अप्रैल से स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट रहेगी 15 मई तक। आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। notification link मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप फुली चेक कर लीजिएगा। अप्लाई करने से पहले जो बेसिक पॉइंट्स रहेंगे मैं आपके इस वीडियो में क्लियर करूंगी। सो चलिए ये जो notification आया है हम वो देख लेते हैं। सबसे पहले हम पोस्ट देखेंगे, वैकेंसीज देखेंगे, टोटल वैकेंसीज कितनी है। तो 138 टोटल वैकेंसीज हैं, जिसमें कैटेगरीज वाइज डिवाइड की गई हैं। अनारक्षित, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अनुसूचित जाति, जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग की महिलाएं। सो आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप उस हिसाब से देखेंगे आपके लिए कितनी वैकेंसीज यहाँ पर रखी गई हैं। टोटल वैकेंसीज 138 हैं। अगर हम बात करें सैलरी की तो सैलरी आपको दी जाएगी लेवल 7 से, ठीक है। शैक्षणिक योग्यता अगर देखें तो इसमें जो ग्रेजुएशन मांगा गया है, graduate with commerce, economics, statistics and mathematics, इनमें से किसी एक सब्जेक्ट से आपका ग्रेजुएशन है। And M B A, C A, I C W A and C S certificate भी एलिजिबल रहेंगे। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट देखेंगे एज लिमिट। तो एज लिमिट 21 से 37 साल रखी गई है। 21 से 37 साल एज लिमिट है, जो कि जनरल कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए है। अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं एंड फीमेल कैंडिडेट हैं तब आपके लिए 40 ईयर अपर एज लिमिट रखी गई है। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 42 ईयर अपर एज लिमिट रखी गई है। अब ये जो रिजर्व कैटेगरीज हैं इसमें उन्हीं को रिलैक्सेशन दिया जाएगा जो कि ये जो वैकेंसीज निकली है बिहार स्टेट से हैं। सो अगर आप बिहार स्टेट के मूल निवासी हैं तभी आपको ये रिजर्वेशन रिलैक्सेशन दिए जाएंगे। अगर आप अदर स्टेट से इसमें अप्लाई करते हैं तब आपको जनरल कैटेगरीज में रखा जाएगा। तो अगर आप अदर स्टेट से हैं और रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं तब भी आपके लिए जो एज लिमिट है वो 21 से 27 साल है। और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं देन आपके लिए 40 ईयर है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करेंगे। सिलेक्शन प्रोसीजर इसमें रहेगा, फर्स्ट आपका प्री एग्जाम होगा जो 150 मार्क्स का रहेगा, मेन एग्जाम होगा जिसमें 1000 टोटल मार्किंग रहेगी। इसके बाद इंटरव्यू होगा 120 मार्क्स का। सो इस तरह से ये सिलेक्शन प्रोसीजर है, 3 स्टेप में आपका रहेगा। अब हम बात करेंगे एप्लीकेशन फ़ीस की। अगर आप यहाँ पर देखना चाहें प्री एग्जाम मेन एग्जाम का पैटर्न दिया गया है, किस तरह से आपसे किस किस टॉपिक पर क्वेश्चन किए जाएंगे, सो वो आप एक बार चेक कर लीजिएगा। अब हम यहाँ पर देखेंगे एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी। तो इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो जनरल कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए है छः सौ रुपये। एंड अगर आप S C S T candidate हैं तब आपके लिए 150 रहेगी, ओबीसी कैंडिडेट हैं उनके लिए भी 150 रहेगी। और ये बिहार स्टेट से अगर आप हैं देन, अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं बिहार स्टेट से देन आपकी रहेगी 150। और अगर आप अदर स्टेट से इसमें अप्लाई करते हैं तब आपको छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी होगी, ये आपको ऑनलाइन पे करना होगा।
यहाँ पर आप डेट देख रहे हैं, ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभिक तिथि है 17 अप्रैल। 17 अप्रैल से ये स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट डेट रहेगी 15 मई तक। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं देन आप फुल नोटिफिकेशन जरूर रीड कीजिएगा, केयरफुली रीड कीजिएगा, तब आप इसमें अप्लाई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। Thank you.